भीक, भिकारी और भिकारिन ये तीन सद्ध बुद्ध के समय में नहीं थे पाली में नहीं है यानि के पूरे जितना भी साहित्त है बुद्ध का जो भी सब्द अब तक बताए हैं बुद्ध ने उसमें ना भीक है ना भिकारी है ना भिकारिन है ये भीक और भिकारी और भिकारिन शब्द भिक्कु से बने हुए है भिक्कुनी से बने हुए है जो बाद में जब भिक्कु का और भिक्कुनी का सम्मान चला गया तो लोग उनको भिकारी या भिकारिन कहने लगे और भिक्का कहने लगे क्योंकि जो भिक्कु सब्द है वो तीन सब्दों से मिलके बना हुआ है वो बना हुआ एक तो भद है भद माने होता है बहुत अच्छा व्यक्ति यानि जो बहुत अच्छा व्यक्ति होता है चाहे वो नर है चाहे वो नारी है उसको भद बोलते है भद्द पुरिस ये भद्द महिला ऐसे करके बुला जाता है या भद्द नारी या भद्द नर और दूसरा आता है इसके अंदर अख़्ी अख़्ी का मतलब होता है आँख यानि आँख वाला अच्छा जो भदपुरस है आँख वाला अब आँख तो सभी के होती है मगर यहाँ जो आँख का मतब है जो बुराई को और अच्छाई को देखने वाला हो यानि ऐसी आँख जो परे देख ले देखने के परे देख ले कि ये जो कर्म कर रहे हैं, ये जो काम कर रहे हैं, ये अच्छा है या खराब है, जो बात मन में लेके आ रहे हैं, वो खराब है या अच्छी है, पाप वाली है या पुन वाली है, गुड है या बैड है, उसको अक्षी बुला गया है, और मन्तु माने होता है वाला, यानि कि ऐसा व्यक्ति जो अच्छा है आँख वाला है। तो इस भद अक्ठी मन्तू से short form में जो सब्द बना उसको बोलते है भिक्कू। और मती बोलते है भिक्कूुणी। यानि कि अच्छी आँख वाली जो भद्द महिला है उसको बोलते है भिक्कूुणी। तो भिकुनी हो गया और भिकु हो गया ये सब्दों वहां से बने हुए हैं तो पाली के अंदर ना भिकारी है ना भीक है ना भिकारी इन सब्द है और ना ऐसा कोई सब्दों वहां दुनिया में कहीं आज से दिखाई दिया ये सब्दों बात में बने हैं तो तीन तरह के काम क जानते, वो बुद्ध के हाथ में एक कटोरा पकड़ा देते हैं, और कटोरा को लेके भिक्कु और वो घूंगते रहेते हैं, अरे थोड़ा तो अकल लगा लो आप, थोड़ा तो समझ लो, थोड़ा तो पढ़ लो, जब सीरियर बनाते हो, जब स्कृप्ट बनाते हो, या अक खुभ्वान बुद्ध का जो भिक्कु संग उनके खाने का नियम है, जब सर के ऊपर, जब यहाँ धूप आती है, उसके बाद में खाना खाते नहीं है। और उससे पहले खाना लेते हैं यानि सूरज होगा और लगबग आज का दुपैर का बारे वज़े तो उससे पहले पहले उनको खाना चाहिए और खाना कभी जिंदगी में मांगते नहीं यह नियम है विक्कु या भिकुनि या भगवान बुद्ध कभी आज सक उनोंने खाना मांगने की याचना ही नहीं की वो कभी याचना नहीं करते खाने के लिए उनका नियम है कि वो जाके खड़े हो जाते हैं एक दरवाजे पर जाके और आराम से खड़े रहते हैं जब वो जो घर का मालिक है या मालकी नहीं जब वो देख लेते हैं और देखने के बाद जाने के लिलाते हैं तो उनका जो बर्तन में जो डालते हैं उनकी निगा नीची रहती है वो नहीं देख लिए क्या डाला Chate권 Tam तो उसका वो अनुगोधन करते हैं, अनुगोधन है, उसका धम सिखाते हैं, उसके बंदे में, जब उसको धम सिखा देते हैं, या नहीं बोजन लिया, धम सिखाया, फिर वो देखते हैं कि जो खाना है, बजन से पता चल जाता है, खाने का देखके, तो खाना जो मिला है, क्य जाता है बापीस हाते हैं सारा भिकु संग कुस खाने को मिक्स करता है एक साथ और produkt और लिए ओल ऐसे पहले घा जाते हैं तो यह मसाइन ँसके पात रहे था बत्र को कटो तुरी दिदि गोमें absorption को ग्याता जो कुछ पूरी दुनिया द नंबर-ेक में नहीं खाता है, वो कटोरा लेकर घूमेगा गया, इतनी बिचती करते हो, तुम अपने भारत की, इतनी बिचती करते हो, जो ये भारत में इतनी बड़ी सिक्षा है, पूरी दुनिया उसको मानती है, तुमको शरम नहीं आती, तुमको लाज नहीं आती, तुमको लाज नही इसको तरह ध्यान नहीं है कि कब खाना खाना है कर नियम बना रखा है विने पीटक के इंदर खाने के नियम बने हुए है तो जो ये भिकारिन और जो भिक्का वाला है ये जब धम चला गया भारत से और धम को खतम किया गया उसके बाद में लोगों ने उनका चीवर पहन के, उनके कपड़े पहन के और कटोला लेकर गूमने लगे, वो भिकु नहीं है वो भिकु के भेस में भिकु जैसे और लोग है जिनको बाबा बोलते हैं जिनको संत वोते हैं जो 24 गंटे अपना जोला लेके मांगत रहते हैं खटा करते हैं भिक्कु कभी नहीं खटा करता है भिक्कु कभी नहीं मांगता भिक्कुनी कभी नहीं खटी करती है आज भी उनका नियम है, अगर वो इस नियम से हटते हैं, तो वो ना भिक्कु है ना भिक्कु नी है, ये बिल्कुल सेंट परसेंट बिल्कुल ठीक है, तो यहां तीन बाते हैं, एक तो है भिक्का चरिया, अब भिक्का चरिया क्या है, भिक्का चरिया होता है, कि वो जब भि चलने को चरिया बोलते हैं, tot तो भिक्ता-चरिया क्या है, भिक्ता-चरिया में वह वह सुबह उठता है, व्यपजना साधना करता है,- नहाता है бег, उसके बाद में जो आसपास एरिया वहां जाता हैua जाके खड़ा होता है medium, पहला तो वह पिंड़ान लेता है額 जो पिंड़ा पूरी पूरी भिक्कु की चरिया या भिक्कु की चरिया और एक है पिंड चरिया पिंड चरिया का मतलब है खाने की चरिया खाने की चरिया सिर्फ इतनी है कि जब वो भिक्कु भिक्का चरिया में जाता है उस समय से लेके जब उसको खाना मिलता है पिंड मिलता है और पिंड के खाने तक जो काम करता है उसको पिंड चरिया बोलते हैं या पिंड पात बोलते हैं या पिंड जो दान होता है उसको बोलते हैं किसी ने पिंड दान दिया वो पिंड चरिया में आता है उसने पिंड को मिक्स किया खाया उसने आपस में बाटा खाया बरतन को धोय उसके बाद अपने बैग में रख लिया या अपने चीवर में रख लिया और उसके बाद पिंड चरिया उसकी खत्म हो गई तो पिंड चरिया बहुत कम समय की होती है और जो भिक्का चरिया है वो थोड़े ज़्यादा समय की होती है जो भिक्कु चरिया है वो पूरे दिन की होती है इन चरियों में बेसिकली अंतर होते है तो यहाँ जो एक सब्द आता है भिककती भिककती का मतलब है भिक्कु भिककती भिक्कु भिककती का मतलब है कि भिक्कु अपनी भिक्ता की चरिया करता है या भिक्कू अपने बिरिया के जो उसके भिक्कू वाले जीवन के काम है उनको करता है भिक्कू भिक्कती का मतलब यह नहीं है कि भिक्कू भिकारी है और वो भीक मांग रहा है और वो कुछ मांग रहा है यानि भिक्कू भिक्कती नहीं करता 24 गंटे बिक्कु जो भिक्कती करता है वो 24 गंटे की उसकी अपनी चरिया है अपना काम है बिक्कु जीवन में जो भी काम करता है उसको भिक्कती बोलते हैं कि ये बिक्कती करता है तो ये जो भिक्कु का जो बताया हुआ है या भिक्कन हो गया उसकी जीवन चरिया का जो नावन उसक जिसको भिकका पात भोलते हैं या जिसको पतन बोलते हैं तो चौविस गंदे लेकर घुमघळा है। हैसा नहीं होता। ऐसा नहीं होता, वो साधना करते हैं, विपस्ना करते हैं, अपना भिक्कु जीवन जीते हैं, भिक्कती करते हैं पूरे दिन, भिक्कती करते हैं, पिंट पात नहीं करते हैं पूरे दिन, धन्यवाद। यो है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सबी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिस लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्छा में बतां शरनं गच्छा में धन्यवाद शरनं गच्छा में संघं शरनं गच्छा में